Hello everyone, welcome to my YouTube channel Solah Sringaar. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा इजी DIY लेकर आई हूँ। आज मैं यहाँ पर पपीता का facepack बनाने बतला रही हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से। तो पपीता हर घर में मिल जाता है क्योंकि इसे सब लोग खाना पसंद करते हैं, इसे पका और कच्चा हर तरह से खाया जाता है। तो यहाँ पर हमने पके हुए पपीते का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है और यह जो पपीता है ना, ये खाने में तो फ़ायदेमंद है ही, इसे आप अगर अपने फेस पर लगाएंगे तो इसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इसे किस तरह से लगाना है ये मैं बतलाऊंगी। पपीते में मौजूद विटामिन सी, विटामिन ई और बीटा कैरोटीन जैसी एंटीऑक्सीडेंट होती है जो कि त्वचा को साफ़ रखता है और साथ ही यह झुर्रियों से भी बचाता है। तो इसमें हमने थोड़ा सा मिला दिया है गुलाब जल, चार पाँच बूंद, और फिर मैं इसे मैश कर लूँगी इस तरह से। इसे अच्छे से मैश करके मैं इसे फेस पर लगाऊंगी। तो इसे आप फेस पर भी लगा सकती हैं, आप इसे चाहें तो आप हाथों में लगा सकती हैं, पैरों में लगा सकती हैं, आप इसे पूरे बॉडी में भी लगा सकती हैं। और पपीते का जो मास्क होता है ना, वो हमारी स्किन को हाइड्रेट करेगा और इससे स्किन टाइट भी होता है और इससे हमारे पिंपल्स दूर हो जाते हैं, एक्ने दूर हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं अपने स्किन पर इसे अच्छे से लगा ले रही हूँ और इसे मैं रहने दूँगी दस मिनट तक और दस दस मिनट के बाद फिर मैं इसे नॉर्मल वाटर से धो ली हूँ। तो त्वचा हमारा देखिए कितना अच्छा लग रहा है, एकदम मुलायम सा। तो ऐसा अगर आप सप्ताह में एक से दो बार भी करती हैं तो आपकी त्वचा बहुत ज़्यादा ही अच्छी हो जाएगी। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पहली बार देख रहे हैं वीडियो को तो कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को ज़रूर हिट कीजिएगा। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.